Hello everyone, welcome to my channel. So ये मेकअप लुक मैंने क्रिसमस या Holiday के लिए क्रिएट किया है। सो, देखते हैं ये मेकअप लुक मैंने कैसे create. Let's roll with the video. यहाँ पे मैं सबसे पहले अपने बाल को टाई अप करूँगी। टाई अप करने के बाद मैं फेस को प्रेप करूँगी। प्रेप करने के लिए मैंने पहले आर्गन ऑयल लिया है, ये गुड वाइब्स का है, और इसे अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर दूँगी। साथ साथ मैं अपने लिप्स को भी मॉइस्चराइज़ करूँगी। लिप्स को मॉइस्चराइज़ करने के लिए मैंने मेबलिन का लिप बाम लिया है। अगर आप किसी पार्टी के होस्ट हैं और आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो ये आप बहुत जल्दी क्रिएट कर सकते हैं और बहुत realistic है। सबसे पहले आई मेकअप से शुरू करते हैं। आई मेकअप को क्रिएट करने के लिए मैंने पैक का कंसीलर लिया है और एक कंसीलर ब्रश के हेल्प से मैं उसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। बहुत नीटली ब्लेंड हो गया है। अब यहाँ पे मैंने मेकअप रेवोल्यूशन का पैलेट लिया है, उसमें से ये सबसे लाइटर शेड लिया है, उसको अपने आईलिड को सेट कर लूँगी। सेट करने से पहले मैंने उसको डैम ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से एक बार फिर से पैट कर लूँगी क्योंकि कोई क्रीज़ ना रह जाए। अब स्लाइटली सा अपने स्किन टोन सा मैच करता हुआ कलर मैं अपने क्रीज़ में लगाऊँगी, स्लाइटली अबव द क्रीज़, हाँ स्लाइटली अबव द क्रीज़ लगा के मैं उसे एक अपने लिए डायमेंशन क्रिएट करूँगी कि मुझे यहाँ तक ही रहना है, इसके ऊपर नहीं जाना है। सो मैं विंडशील्ड वाइपर मोशन और सर्कुलर मोशन दोनों में ही उसे ब्लेंड कर रही हूँ। आप इस लुक में आ, कहीं पे भी कुछ भी ऐड और सब्ट्रैक्ट करके इसे अपना कस्टमाइज लुक बना सकते हैं। ये मैं आ, उन लोगों के लिए है जो बिगनर्स हैं और उनको पता नहीं है अभी क्या करें, but they want to look good, तो मैंने उनके लिए क्रिएट किया है। मैं इसे तब तक ब्लेंड करूँगी जब तक मैं अपनी क्रीज से अच्छे से खुश नहीं हो जाऊँगी। उसके बाद मैं मैंने जिस ब्रश से अपना क्री स्किन कलर अपना अप्लाई किया था उसी ब्रश में थोड़ा सा ऑरेंजिश सा कलर लूँगी और अपने क्रीज में उसको प्लेस कर दूँगी। यहाँ पे अब मैं केवल क्रीज पे फोकस कर रही हूँ, नॉट अबव द क्रीज और नॉट बिलो द क्रीज. मैं अपनी क्रीज के साथ साथ अपने आईलिड के आउटर में भी इसे अच्छे से ब्लेंड करूँगी। ब्लेंड करने के लिए मैंने जो स्ट्रोक्स लिए थे वो विंडशील्ड मोशन और सर्कुलर मोशन दोनों में लिए थे। यहाँ पे मैं क्लीन ब्रश लूँगी और जिस पहले मैंने अपना स्किन का टोन का जो कलर लिया था सेम वही कलर लेके इसे अच्छे से उसमें मर्ज कर दूँगी। अब मैं सेम ब्रश लूँगी जिससे मैंने ये डार्कर शेड लगाया था और एक उसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। मैंने उससे एक स्मॉलर ब्रश लिया है और डार्कर कलर लिया है और उसे लोअर द क्रीज में प्लेस करूँगी। मैं जब से मेकअप कर रही हूँ मैंने अपने लर्निंग पीरियड में यही सीखा है कि डार्कर द कलर, डेंसर और स्मॉलर द ब्रश, यही फंडा मैं यहाँ पे भी यूज़ कर रही हूँ और मोस्टली अपने वीडियोस में यही यूज़ करती हूँ। डार्कर द कलर, डेंसर और स्मॉलर द ब्रश। उसके बाद मैं बैक सेम अपने कलर में जाऊंगी, सेम ब्रश में जाऊंगी और सेम कलर में जाके उसको ब्लेंड करूंगी। मैं हमेशा जो प्रीवियस कलर होता है और प्रीवियस ब्रश होता है उसको एक बार दोबारा यूज़ करती हूँ ताकि उसको अच्छे से नीटली मैं ब्लेंड कर पाऊँ। सारे आई शेडो को एक साथ ब्लेंड करने के लिए मैं सेम एक नीट ब्रश लूँगी और उसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। मैं कहीं पे भी हार्श लाइन या ऐसा कुछ नहीं लगे कि वो ब्लेंड आउट नहीं है, मैं सारे वहाँ पे ब्लेंड कर लूँगी। इसके बाद मैंने एक छोटा सा फ्लैट ब्रश लिया है और उसे एक, आप ये कह सकते हैं कट क्रीज या कुछ भी, उसे अपने इनर कॉर्नर में प्लेस कर लूँगी। इनर थर्ड आईलिड पे उसे प्लेस कर लूँगी। पहले मैं उसे ब्रश से करूँगी, उसके बाद मैं उसे अपने हैंड से प्रेस करके लगा लूँगी। हैंड से लगाने से थोड़ा सा शिमर, शिमर तो नहीं है वो एग्जैक्टली, शाइनी सा है। आप उसे मैं हैंड से लगाऊंगी ताकि उसका रिफ्लेक्शन बहुत अच्छा है और बहुत स्मज स्मज आउट सा लगे। ये आप लोग कभी भी क्रिएट कर सकते हैं अपनी कॉफ़ी डेट के लिए, अपने डिनर डेट के लिए। और मैं यहाँ पे एक चारकोल कलर लेके इसे स्मॉल एंगुलर ब्रश से एक विंग क्रिएट कर लूँगा और उसे स्मज आउट कर लूँगी।
पूरा आई मेकअप क्रिएट करने के बाद अगर आप ब्लैक कलर यूज़ कर रहे हैं अपने आईलिड पे तो थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना पड़ता है, क्योंकि एक छोटी सी मिस्टेक आपको पूरा आई लुक आपकी पूरा मेहनत ख़राब कर सकती है। सो मैं यहाँ पे बहुत छोटे छोटे स्ट्रोक रख रही हूँ और कोशिश कर रही हूँ कि बिल्कुल आईलैश के साथ साथ रहे और साथ ही साथ मैं इसको स्मज आउट भी करती रहूँगी। बहुत ज़्यादा शार्प नहीं है ये, स्मजी सा रहेगा। सी मैं यहाँ पे इसको स्मज भी करती रहूँ बहुत छोटे छोटे स्ट्रोक के साथ। मैं ये विंग क्रिएट कर रही हूँ क्योंकि आप आई आई शेडो से बना रहे हैं तो गलती होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि आप एंगुलर ब्रश से या कोई भी फ्लफ़ी ब्रश से बनाएंगे। सी सो टेक्नोलॉजी की मदद से मैंने यहाँ पे सेकंड I look create कर लिया है। अब एक फ्लैट ब्रश से मैं अपनी सेम पैलेट में से ब्राउनिश सा कलर लेके मैं अपनी आईब्रो फिल कर लूँगी। मैं आ, हमेशा अपने जो भी स्पेस है मेरे आईब्रो में ब्लैंक्स हैं, मैं केवल उनको ही फिल करती हूँ। मैं बहुत ज़्यादा ड्रामेटिक आईब्रोज़ नहीं बनाती हूँ। मेरी जो भी नेचुरल शेप है और जो भी नेचुरल उसकी थिकनेस है, मैं उसी को ही इन्हांस करती हूँ। मैं बहुत ज़्यादा ब्रॉड या बहुत ज़्यादा उसे काला पीला नीला नहीं करती। और दूसरी आईब्रो मैंने ऑफ कैमरा फिल कर ली थी। यहाँ पे मैंने फेस को प्राइम कर रही हूँ। प्राइम करने के बाद यहाँ पे मैं फाउंडेशन लिया है। ये वेट एंड वाइल्ड का फाउंडेशन है, मीडियम कवरेज का है और बहुत अच्छी फिनिश देता है। और सबसे अच्छी बात, ये फ्लैश फोटोग्राफी के लिए बहुत अच्छा है। सो, ये कोई भी रिफ्लेक्शन नहीं क्रिएट करता फाउंडेशन और बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है, बहुत सीमलेसली ब्लेंड हो जाता है। मैं इसके साथ जो स्पैचुला आया है उसी के साथ लेके मैं अपने पूरे फेस पे अच्छे से इसे स्प्रेड कर लूँगी और एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर से मैं इसे अपने फाउंडेशन को अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। सी, ये कितनी जल्दी ब्लेंड हो गया। आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है अगर आप जल्दी में हैं। इसके बाद मैंने वेट एंड वाइल्ड का ही कंसीलर लिया है और मैं बहुत थोड़ा थोड़ा लगा रही हूँ जहाँ पे आ, मुझे लगता है कि मुझे ज़्यादा ज़रूरत है। मैं हाईलाइट या ऐसा कुछ करने की नहीं यहाँ पे सोच रही, क्योंकि मैं वो आ, अपने पाउडर से कर लूँगी जब मैं फेस को सेट करूँगी। सेम ब्यूटी ब्लेंडर से मैं इसे ब्लेंड कर लूँगी। अगर आपके लिप्स पे फाउंडेशन या कुछ कंसीलर लग जाता है तो आप वरी मत कीजिए, वो आपके लिप्स अपकमिंग लिपस्टिक के लिए भी अच्छा रहता है, क्योंकि वो उसे न्यूट बिल्कुल कैनवास की तरह प्लेन कर देगा और जो भी आप उसमें लिपस्टिक लगाएंगे वो शेड उभर के आएगा। यहाँ पे मैंने अपने इनर कॉर्नर पे और आउटर कॉर्नर पे थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिया है और उसे मैं फिर ब्लेंड कर लूँगी। मैं यहाँ पे रब नहीं करूँगी, मैं उसे सेम प्लेस पे ही ब्लेंड करने की कोशिश कर रही हूँ। मेरा मिनी ब्यूटी ब्लेंडर मुझे मिला नहीं, सो इसलिए मैं इससे ब्लेंड करने की, नहीं तो उससे ब्लेंड करती तो वो बहुत ईजिली सीमलेसली उससे ब्लेंड हो जाता है। यहाँ पे मैंने फेस को सेट करने के लिए एक फ्लफी ब्रश की हेल्प से अपने फेस को सेट कर लिया है। और कॉन्टोर के लिए मैंने ये किट लिया है। ये इसमें कॉन्टोर कॉन्टोर कलर भी है, ब्लश भी है और हाइलाइटर भी है। तीनों के लिए मैं सेम चीज़ें यूज़ करूँगी और बहुत नेचुरली मैं कॉन्टोर करूँगी, क्रीम कॉन्टोर नहीं करूँगी। अभी मेरा फेस आपको बहुत ज़्यादा वाइट लग रहा होगा, बट कॉन्टोर करने के बाद और फिनिश लुक में आपको पता चलेगा कि आ, ऐसा कोई वाइट नहीं है, वो आ, सारा प्रोडक्ट एक्स्ट्रा अब्जॉर्ब हो जाएगा।
सेम ब्रश को मैं थोड़ा सा पिंच करूँगी और अपनी नोज़ को भी कॉन्टोर करूँगी। बहुत स्लाइटली सा नोज़ को कॉन्टोर किया है। अब मैं सेम पैलेट में से ब्रश को लूँगी और स्माइल करके अपने एप्पल ऑफ चीक्स पे उसे ब्लेंड आउट करते हुए लगा लूँगी। अब मैं यहाँ पे हाइलाइटर लगा रही हूँ। हाइलाइटर मुझे लगा कि थोड़ा कम पॉप कर रहा है तो मैं इसे फेस को सेट करने के बाद लगाऊंगी। थोड़ा स्मॉलर ब्रश लेके सेम हाइलाइटर को अपने ब्राउ बोन पे और इनर कॉर्नर पे भी अप्लाई कर लूँगी। अब मैं यहाँ पे लोअर आई आईलिड को भी सेम कलर से अपने, जिससे मैंने अपर आईलिड पे लुक क्रिएट किया था, उसी से मैं लोअर आईलिड पे भी कलर को लगा के ब्लेंड कर लूँगी। यहाँ पे मैंने वाइट आई पेंसिल लिया है, ये एन वाई बे का है। आप न्यूड ले सकते हैं, ब्लैक ले सकते हैं। ये मेरे सामने रखी थी तो मैंने इसी को यूज़ कर लिया। मैंने अपने लास्ट लुक में इसी को यूज़ किया था तो मेरे सामान में सामने ही रखी थी। तो मैं यहाँ पे मैं कोई भी फॉल्सेस नहीं यूज़ करूँगी, मैं केवल मेबलिन का मस्कारा यूज़ करूँगी। मस्कारे को लगाने के लिए आप सबसे पहले जो भी उसमें एक्सेस है उसको रिमूव करिए और पहले मैं ऊपर से अच्छे से कोट कर लेती हूँ, उसके बाद नीचे से उसको विगल करते हुए मैं पूरी आईलैशेस को कोट करती हूँ। सी, अब दोनों आई आईज़ में कितना डिफरेंस है आप देख सकते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि आप दो कोट से तीसरा कोट मस्कारा का नहीं लगा सकते क्योंकि उसके बाद वो आई लैशेज़ को क्लम्पी कर देता है। सो मैं यहाँ पे केवल दो कोट ही लगाऊंगी और बहुत अच्छे से मैं उसे कवर करूँगी। जब तक मैं सेटिस्फाई नहीं होंगी तब तक मैं लगाती रहूँगी। उसके बाद मैंने फेस को सेट करने के लिए वेट एंड वाइल्ड का सेटर लिया है, ये कुकुम्बर वेरिएंट में है। उसके बाद मैंने शुगर की स्मज मी नॉट लिपस्टिक ली है। ये एक न्यूड शेड है, न्यूडिश पिंकी शेड है कुछ। अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आप मेरे चैनल को पहले से सब्सक्राइब कर रखा है तो थैंक यू सो मच, और आगे लोगों के साथ शेयर ज़रूर करिए। सो मैं ये इसी के साथ लिपस्टिक लगाने के साथ ही मेरा लुक कंप्लीट हो जाएगा।
सो, ये मेरा फाइनल लुक है। होप आपको पसंद आएगा। ये बहुत इजी है, आप इसे रिक्रिएट ज़रूर करिएगा और मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। आप इसे क्रिसमस पे, कॉफ़ी डेट पे या आप किसी वेडिंग के लिए भी इसे क्रिएट कर सकते हो, या किसी पार्टी है, कोई छोटी पार्टी आप थ्रो कर रहे हैं, या आप कहीं पे भी इसे रिक्रिएट करते हैं करते हैं तो मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आप इसे कहीं पे भी प्लस एडिशन करके या सब्ट्रैक्ट करके इसे अपना कस्टमाइज लुक बना सकते हैं। आप इसे इंडियन ड्रेस के साथ भी कैरी कर सकते हैं। सो, मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिए और मैरी क्रिसमस, बी सेफ।